नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क के खास कार्यक्रम vishwakhabram में आप सभी का स्वागत है। पाकिस्तान में धांधली और हिंसा के बीच संपन्न आम चुनाव में पाकिस्तानी सेना और Nawaz Sharif को करारा झटका लगा है। पाकिस्तानी सेना के अध्यक्ष जनरल Asim Munir अहमद ने सोचा था कि Imran Khan को गद्दी से उतार कर और उन्हें जेल में ठूंस कर वह रिमोट कंट्रोल से सरकार चलाएंगे, लेकिन जब जनता अपनी पर आती है तो बड़े-बड़े सूरमाओं के पजामे उतार देती है। पाकिस्तान की जनता ने अपनी सेना और लोकतंत्र को बनावटी बनाए रखने का प्रयास करने वालों को ऐसा झटका दिया है जो बरसों तक याद किया जाएगा। महंगाई, अराजकता और तमाम तरह की अन्य दुश्वारियों से परेशान चल रही पाकिस्तानी जनता ने इस बार जो जनादेश दिया है वह दुनिया को हैरत में डाल देने वाला है। दरअसल पाकिस्तान में Imran Khan के प्रति युवाओं में खासा जोश है और युवा चाहते हैं कि परिवारवादी, भ्रष्टाचारी और विदेशों में अपनी संपत्ति बना चुके लोग देश नहीं चलाएं, बल्कि देश वो चलाएं जो स्वतंत्र नीति के तहत पाकिस्तान को आगे बढ़ा सकें और युवाओं के सपने पूरे कर सकें। पाकिस्तानी युवाओं को लगता है कि Imran Khan में ऐसा करने का मादा है, तभी तो उनके जेल में होने के बावजूद, उनकी पार्टी को एक तरह से खत्म कर दिए जाने के बावजूद इमरान के निर्देश पर उनके जो उम्मीदवार निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में उतरे, उन्होंने जनता का भरपूर समर्थन हासिल किया, जिससे जनरल मुनीर के अरमानों पर पानी फिरता नजर आ रहा है। जनरल मुनीर यह सह नहीं पा रहे हैं, इसलिए तमाम तरह के बहाने बनाकर पाकिस्तान चुनाव के नतीजों को टालने की कोशिश की जा रही है या फिर उसे पलटने का षड्यंत्र किया जा रहा है। हम आपको बता दें कि जनरल मुनीर नहीं भूले हैं कि कैसे इमरान समर्थकों ने पाकिस्तानी सेना के बड़े-बड़े जनरलों और रावलपिंडी के सैन्य मुख्यालय में घुसकर तोड़फोड़ मचाई थी। पाकिस्तान के इतिहास में यह पहला अवसर था जब सेना से जुड़े लोगों की पिटाई की गई थी। यही नहीं, पाकिस्तान के इतिहास में यह भी पहला अवसर था जब कोई राजनेता Imran Khan अपनी सभाओं में राजनीतिक विरोधियों की बजाय सेना के अधिकारियों को निशाने पर रखता था। Imran Khan की इन्हीं बातों से नाराज होकर जनरल मुनीर ने सेना के अधिकारियों के साथ मिलकर पहले तो इमरान को पद से हटाने और उन पर गंभीर प्रकृति के आरोप लगाकर उन्हें जेल पहुंचाने की योजना बनाई। योजना के तहत समय आने पर Imran Khan की सरकार को गिरवाकर शहबाज शरीफ को प्रधानमंत्री बनाया गया, फिर Imran Khan को जेल पहुंचाया गया और उसके बाद आत्मनिर्वासन झेल रहे अनुभवी नेता Nawaz Sharif को वापस बुलाया गया और उन्हें प्रधानमंत्री बनाने के लिए पूरा मैदान सजाया गया। पहले किसी न किसी बहाने से चुनाव टाले जाते रहे, लेकिन जब दिख गया कि बिना निर्वाचित सरकार के पाकिस्तान को विदेशों या अंतर्राष्ट्रीय वित्त एजेंसियों से उधार नहीं मिलेगा तो आखिरकार चुनाव कराया गया। चुनाव भी ऐसे कराए गए कि किसी सीट से आतंकवादी चुनाव लड़ रहा था तो किसी सीट से आतंकवादी का बेटा।
मतदान केंद्रों और रैलियों में बम धमाके हो रहे थे ताकि मतदाता घर से निकलने से कतराएं और सेना अपने मन मुताबिक नतीजे घोषित करवा सके। पाकिस्तानी सेना को जब पाकिस्तान में Imran Khan के प्रति चल रही लहर का अंदाजा लगा तो मोबाइल इंटरनेट सेवाएं और कई जगह मोबाइल फोन सेवाएं भी बंद करा दी गईं ताकि कहीं से कोई खबर किसी को ना लगे। लेकिन पाकिस्तानी सेना भूल गई कि जनता जब एकजुट होती है तो किसी की चलती नहीं है। दूसरी ओर अब तक प्राप्त हुए चुनाव परिणामों के मुताबिक जिन बड़े नेताओं ने जीत हासिल कर ली है उनमें पूर्व प्रधानमंत्री Nawaz Sharif, उनके छोटे भाई शहबाज शरीफ, शहबाज शरीफ के बेटे हमजा शहजाद और शरीफ की बेटी मरियम नवाज शामिल हैं। इसके अलावा पीपीपी नेता आसिफ अली जरदारी और उनके बेटे बिलावल भी अपनी अपनी सीट पर जीत हासिल करने में सफल हुए हैं। इससे यह तो प्रदर्शित होता है कि पाकिस्तान में परिवारवादी राजनीति की जड़ें काफ़ी गहरी हैं। पाकिस्तान चुनाव में वैसे तो दर्जनों दल मैदान में उतरे थे, लेकिन मुख्य मुकाबला Imran Khan की पार्टी पाकिस्तान Tehreek e Insaf यानी पीटीआई से जो समर्थित उम्मीदवार हैं उनके बीच और तीन बार प्रधानमंत्री रह चुके Nawaz Sharif की पाकिस्तान मुस्लिम लीग एन और बिलावल जरदारी भुट्टो की Pakistan Peoples Party यानी पीपीपी के बीच ही नजर आ रहा था। पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan जेल में हैं और उनके चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध है। Imran Khan की Pakistan Tehreek e Insaf पार्टी के प्रत्याशी निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर चुनाव लड़ रहे थे, क्योंकि देश के उच्चतम न्यायालय ने उनकी पार्टी को उसके चुनाव चिन्ह क्रिकेट का बल्ला से वंचित करने के निर्वाचन आयोग के फैसले को बरकरार रखा था। खास बात यह है कि Imran Khan की पार्टी समर्थित निर्दलीय उम्मीदवारों ने न सिर्फ राष्ट्रीय चुनाव में बल्कि प्रांतीय चुनाव में भी अच्छा प्रदर्शन किया है। इस बीच पीटीआई के नेताओं ने तो चुनाव परिणाम घोषित किए जाने से पहले ही अपनी जीत का ऐलान भी कर दिया है और साथ ही चुनाव परिणाम को पलटने और मतगणना में धांधली की आशंका भी जता दी है। पार्टी ने अपने सिलसिलेवार सोशल मीडिया पोस्ट्स में कहा है कि पीटीआई के उम्मीदवार अब विभिन्न निर्वाचन क्षेत्रों में अचानक हार रहे हैं, जबकि वे पहले ही इन क्षेत्रों में स्पष्ट बहुमत से जीत चुके थे। पीटीआई ने एक और बयान जारी कर Nawaz Sharif से अपनी हार स्वीकार करने को कहा है। पीटीआई ने एक्स पर लिखा, Nawaz Sharif थोड़ी गरिमा दिखाइए, हार स्वीकार कीजिए, पाकिस्तान की जनता आपको कभी स्वीकार नहीं करेगी। लोकतांत्रिक नेता के रूप में विश्वसनीयता हासिल करने का यह एक सुनहरा अवसर है। दिन दहाड़े डकैती को पाकिस्तान बड़े पैमाने पर खारिज कर देगा। लेकिन दूसरी ओर Nawaz Sharif की पार्टी पीएमएल-एन ने पीटीआई के जीत के दावे को खारिज कर दिया है और अपनी जीत का दावा किया है। पार्टी नेता इशाक डार के अनुसार चुनाव प्रकोष्ठ के संकलित आंकड़ों और सार्वजनिक रूप से पहले से ही उपलब्ध परिणामों के आधार पर पीएमएल-एन नेशनल असेंबली में सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी और पंजाब विधानसभा में स्पष्ट बहुमत वाली पार्टी के रूप में उभरी है। उन्होंने कहा कि समय से पहले और पक्षपातपूर्ण अटकलों से बचना चाहिए, क्योंकि ईसीपी ने सभी परिणामों की आधिकारिक घोषणा अभी नहीं की है। हम आपको बता दें कि नेशनल असेंबली की 336 सीटों में से दो सौ छियासठ पर ही मतदान कराया जाता है। बाजौर में हमले में एक उम्मीदवार की मौत हो जाने के बाद एक सीट पर मतदान स्थगित कर दिया गया था, इसलिए दो सौ पैंसठ पर ही मतदान कराया गया। अन्य 60 सीटें महिलाओं के लिए और 10 सीटें अल्पसंख्यकों के लिए आरक्षित हैं और ये जीतने वाले दलों को आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर आवंटित की जाती हैं। पाकिस्तान में नई सरकार बनाने के लिए किसी भी पार्टी को दो सौ पैंसठ सीटों में से एक सीटें जीतनी होंगी। बहरहाल पाकिस्तान में चुनाव परिणाम कुछ भी हो, देश के इतिहास में यह पहली बार होगा कि इतनी बड़ी संख्या में निर्दलीय उम्मीदवार जीत कर आएंगे। देखना होगा कि क्या कोई निर्वाचित निर्दलीय नेता ही पाकिस्तान का नया प्रधानमंत्री बनता है। चूंकि यह स्पष्ट है कि पाकिस्तान में पूर्ण बहुमत वाली सरकार नहीं बनने जा रही है, ऐसे में सवाल यह भी उठता है कि क्या गठबंधन सरकार अपना कार्यकाल पूरा कर पाएगी और पाकिस्तान की राजनीति को स्थायित्व दे पाएगी। सवाल यह भी उठता है कि क्या Imran Khan समर्थित संभावित नई सरकार Imran Khan को जेल से बाहर निकाल पाएगी। सवाल यह भी उठता है कि क्या सेना Imran Khan द्वारा समर्थित सरकार बनवाने का जोखिम उठाएगी। फिलहाल यह तो कहा ही जा सकता है कि जेल में बैठे-बैठे Imran Khan ने अल्लाह ऐसा घुमाया है कि पाकिस्तानी सेना और Nawaz Sharif दोनों के छक्के छुड़ा दिए हैं।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।